Welcome to tech Sharmit. आज के सेशन में हम db2 sql का एक और फंक्शन कवर करेंगे जो है least. Least function या least मेथड क्या करता है, जब भी आप इसमें कोई आर्ग्यूमेंट प्रोवाइड करते हो एज ए पैरामीटर तो ये उसको आइडेंटिफाई करता है कि उन सभी पास्ड वैल्यू में से मिनिमम या least वैल्यू कौन सी है। ठीक है, इससे प्रीवियस वाले सेशन में हमने ग्रेटेस्ट का देखा था, ये बिल्कुल उसका अपोजिट है। ग्रेटेस्ट फंक्शन ग्रेटेस्ट वैल्यू को पिक करके लाता है और least function least या मिनिमम वैल्यू को पिक करता है, जो भी आपने वैल्यू उसको प्रोवाइड करी है उसमें से। तो अब देखते हैं उसको यूज़ कैसे किया जा रहा है यहाँ पे। तो मैंने एक sqlrpgle प्रोग्राम लिखा है। इस प्रोग्राम में हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले तो हमने कांस्टेंट रखा है। जैसा आप लोग अब तक सेशंस में देख रहे हो, हम ये कुछ स्टेप्स ऐसे हैं जो हर सेशन में रिपीट करते हैं। ठीक है, तो ये कांस्टेंट रखा sql state underscore valid five times zero के साथ में। इस कांस्टेंट को हम यूज़ करेंगे वेरीफाई करने के लिए कि जो हमारी क्वेरी है वो प्रॉपर एग्जीक्यूट हुई या नहीं हुई। ठीक है, फिर हमने एक वेरिएबल रखा है रिजल्ट नेम से जो जोन फोर है, और इसमें जो भी आउटपुट हमारा रिटर्न होके आएगा least function से उसको हम स्टोर करने वाले हैं। फिर हमने कमिट को सेट किया हुआ है स्टार नन पे। ठीक है, ये ऑप्शनल लाइन है क्योंकि अभी हम कोई मॉडिफिकेशन नहीं कर रहे। अगर आप कोई मॉडिफिकेशन कर रहे हो तो आपको ये लाइंस रखनी होगी। ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे मेन क्वेरी का यूज़ कर रहे हैं। तो मेन क्वेरी कैसे यूज़ होगी, आपको लिखना है सेलेक्ट least, ये हमारा फंक्शन का नेम है, और फिर पैरामीटर एज ए आर्ग्यूमेंट आप यही वैल्यूज प्रोवाइड कर सकते हो। जैसे मैंने सेम वैल्यूज रखी, जस्ट ग्रेटेस्ट की जगह मैंने क्या कर दिया least. तो अब ये क्या करेगा, इसमें से least वैल्यू जो मिनिमम वैल्यू है, अभी आप यहाँ से देख सकते हो ये मिनिमम वैल्यू फाइव है। ठीक है, अभी तो हमारे पास ये इतनी ही वैल्यूज है, सपोज आपके पास और वैल्यूज होती है या फिर ये वैल्यूज किसी वेरिएबल के थ्रू आपको प्रोग्राम में रिसीव हो रही है और आप उस प्रोग्राम के थ्रू आइडेंटिफाई करना चाह रहे हो कि वो मिनिमम वैल्यू उसके लिए क्या है, तो उस केस में भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आप क्या करोगे, वेरिएबल एज यूज़ करके फाइव, अब जैसे यहाँ पे क्या क्या वैल्यूज है टेन फाइव एट फिफ्टीन ट्वेल्व, तो इसकी जब ये least वैल्यू कैलकुलेट करेगा तो क्या आएगी फाइव, और उसको स्टोर कहाँ कर देगा ये होस्ट वेरिएबल रिजल्ट के अंदर। क्लियर। और ये कहाँ से हम फंक्शन यूज़ कर रहे हैं, sys I B M dot sys dummy one से। अब जैसे ही ये क्वेरी एग्जीक्यूट हो जाएगी तो हम वेरीफाई करेंगे कि अगर हमारा sql स्टेट जो आ रहा है वो sql state underscore valid आ रहा है, इसका मतलब है हमारी क्वेरी ठीक है, तो हम उसको रिजल्ट प्रिंट कर देंगे। अदरवाइज हम क्या करेंगे, sql स्टेट को ही प्रिंट करेंगे, जिससे हम आइडेंटिफाई कर पाए कि हमारा एक्चुअल एरर क्या था, और साथ में एक मैसेज डाल देंगे query ended with an error end if I N R equals star on. ठीक है, तो अभी हम इसको करते हैं फाइल, वापस से कंपाइल करते हैं प्रोग्राम को।
और कॉल करते हैं। तो जैसे ही हम इसको कॉल करेंगे तो आउटपुट क्या आ रहा है हमारा यहाँ पे फाइव। इसका मतलब है मिनिमम या लीस्ट वैल्यू जो थी वो थी फाइव। क्लियर? अब हम देखते हैं, अब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, ये तो हमने देखा sqlrpgle प्रोग्राम में हम कैसे इसको यूज़ कर रहे हैं। यही अगर नॉर्मल db2 sql query पे रन करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे str sql। अब देखते हैं कि इसको आ, हम कैसे यूज़ कर सकते हैं किसी टेबल के साथ में। जैसे यहाँ पे मैंने किया select star from sharmit one slash table one. अब मैं यहाँ पे अगर जैसे ही एंटर हिट करूँगा तो ये देखो है ना, ये सारी वैल्यूज है यहाँ पे। अब इन वैल्यूज में से सपोज मुझे आइडेंटिफाई करना है कि इस कॉलम में और इस कॉलम में मिनिमम वैल्यू कौन सी है। ठीक है, अभी तो ये एज और ईयर्स ऑफ सर्विस है तो इसमें मे भी कोई रिलेशन ऐसा नहीं मिलेगा, बट आप चाहो तो कोई सेल्स रख सकते हो कि दो टाइप के सेल्स है आपके पास, सेल्स वन सेल्स टू, और आप आइडेंटिफाई करना चाहते हो कि मिनिमम सेल्स किस ईयर में हुई थी। ठीक है, तो उसका एग्जाम्पल कैसा होगा कुछ इस तरह से देखेंगे। सिंपली आपको इस तरह से एक क्वेरी लिखनी है, ग्रेटेस्ट की जगह हम लिख देंगे लीस्ट। यहाँ पे मैंने कर दिया इसको लीस्ट। अब क्या कर रहे हैं, select least of age comma monthly salary from sharmit one slash table one. तो अगर मैं यहाँ पे एंटर हिट करता हूँ तो ये इसमें जो भी इसको लीस्ट वैल्यू मिलेगी, जो एज थी उसको इसने प्रिंट कर दिया। ठीक है, तो आप इस तरह से मल्टीपल कॉलम्स में भी डिसाइड कर सकते हो कि लीस्ट वैल्यू कौन सा कॉलम होल्ड कर रहा है, ये वही वैल्यू रिटर्न करेगा। ठीक है, तो अगर आप इसका प्रोसेस देखो तो ये बिल्कुल अपोजिट है ग्रेटेस्ट फंक्शन के। ग्रेटेस्ट फंक्शन में क्या होता था, ग्रेटेस्ट वैल्यू रिटर्न करता था। लीस्ट फंक्शन क्या करेगा, मिनिमम वैल्यू रिटर्न करेगा। ठीक है, तो इस तरह से हम ये फंक्शन को यूज करते हैं। तो इस सेशन के लिए इतना ही था। आई होप ये आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech Sharmit.